हेलो क्लास हाव यू कैसे हैं ला जवाब है फर्स क्लास हैं तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने टेक्सेशन के सफर का पहला चैप्टर पहला टॉपिक और बेसिक्स ऑफ टेक्सेशन के रेट यह पूरा सफर हमें तै करना है पहले हमें हमारे टेक्सेशन के हमारे सब्जेक्ट के हमारे इंडिया के टेक्सेशन लौस के जो बेसिक रूल्स है जो बेसिक नौलिज है वो हमें मालूम होनी चाहिए तो इस particular chapter में हमारे पहले chapter में हम जो content करेंगे वो basic definitions से related होगा साथ ही हम इस chapter में ये भी पढ़ेंगे कि हमने अपने income tax law के विहाफ पर income के तरीकों को income को generate कैसे किया जाता है उसको कितने parts में divide करा गया है साथ ही हम यहाँ पर किस साल tax लगता है किस साल income generate होती है ये कुछ छोटे-छोटे financial year से related provisions जो है उनके बारे में भी पढ़ेंगे and yes the main thing tax calculate कैसे होता है हम compute कैसे करते है income tax को कि अगर कोई particular individual या particular company या particular partnership firm अपनी कोई income जो उसने कमाई है एक particular financial year में हमें बताएगा तो उस पे किस तरीके से taxability जो है वो arise होगी तो यह पूरा का पूरा content यह सारा का सारा content हमें cover करना है बट yes obviously सबसे पहले जो हमारा interesting part होगा वो होगा इसका basics तो सबसे पहले subject है हमारा tax subject हमारा क्या है tax है tax होता क्या है अगर मैं normally आपसे पूछू के what is tax कि होता क्या है टेक्स तो आप अक्सर यह कहेंगे हम के वही जो income के उपर लगता उसको हम tax कहते हैं ओके अगर नॉर्मली सब्जेक्ट हम पढ़ने जा रहे हैं तो मैंने आपसे पूछा what is tax तो आप का answer के आएगा कि sir जो income के उपर लगता है जो charge लगता है जो हम government को पे करते हैं उसको income tax का जाता है नहीं दोस्तों आपने जो कहा है वो कहा तो बिल्कुल ठीक है पर वो tax नहीं है जो चीज आपने बताई कि income के उपर जो charge लगा उसे हम tax बोलेंगे that is income tax उसको हम क्य हाग है एक पार्ट है अगर मैं overall आप से पूछ हूँ कि भई tax क्या होता है तो सीधी सी बात है आईए सबसे पहले हम इसी चीज़ को discuss करने जा रहे हैं कि what is tax तो सबसे पहला point हमारे सामने क्या आया tax is compulsory payment of money to the government to the government ने कुछ rules कुछ regulations बनाए हुए है उसके बिहाफ पर उसके amount pay करना पड़ता है उसको हम कहते हैं tax अब example लेंगे इसका अब इसका example लेंगे कि जैसे अगर कोई particular individual इतनी income generate करेगा तो यह क्या है यह रूल है यह जो government का बनाया गए एक law है तो that is what compulsory payment pay करना है पड़ेगा ऐसे GST भाई हम market जाते हैं shopping करते हैं कोई भी चीज़ हमने buy करी खरीदी तो उसमें क्या वक्ष जो shopkeeper है जो हमें क्या नाम है goods दे रहा है जो में service दे रहा है हम समान उससे खरीदते हैं वो अपना charge लेता है प्लस उसमें GST भी add कर देता है उसमें extra amount भी add कर देता है tax का तो वो भी क्या है वो भी government ने law बनाया हुआ है कि अगर आप कुछ खरीदोगे तो उसके उपर tax लगेगा तो सीधी सी बात ये law ये rule हर particular individual को हर citizen को follow करने है हमारी country के साब से and yes ये जो amount है ये government को compulsory basis पर pay होता है compulsory basis पर pay होता है साथ ही ये financial charge एक financial fees आप इसको कहेंगे जो government impose करती है किस पर income पर भी कर सकती है like income tax okay community चीजों पर भी कर सकती है जो goods के ओपर चीजे हम खरीते है उसके ओपर tax लगता है और activity अलग-अलग services पर जो tax लगता है जैसे हम movie देखने जाते हैं यह हम कहीं सफर करते हैं तो उसमें add होता ना GST वो service tax की तरह तो ये जो imposition है government की तरफ से वो अलग-अलग चीजों के पर हो सकता है got it और obviously purpose क्या है why government collect taxes हम जानते हैं government tax का क्या करती है मतलब actual में जो भी होता रहो बट जो एक law है उसके हिसाब से हमने अपनी democracy में हमने अपनी country में अपने votes के आधार पर government को select करा है ठीक है government कौन है government आप कह लीजे for an example एक NGO की तरह हैं जो की तरह है मतलब कि उसे एक purpose मिला हुआ है किसी target को पूरा करने का what is that purpose पर यह country है इसको चलाना है इसको develop करना है इसके social development आपका human development आपका economic development करना है अब उसके लिए पैसा चाहिए तो government कहां से पैसा लाएगी अपने आप तो note नहीं चापेगी ना जितने मर्जी चाहिए उतने note चाप लो currency issue होती ह पर उसके limit होती है अब government वो खर्चे कहां से पूरा करेगी यस government खर्चे जो है अपना पूरा करने के लिए जो अपना revenue है वो generate करती है अलग-अलग तरीकों से और उसमें tax main है तो government tax collect करेगी और उस money को economic situations के हिसाब से economic development के हिसाब से categories के हिसाब से अलग-अलग platforms पर like infrastructure, education, health इन सब sectors में उनको वो खर्च करती है ओके, so that's why government collect आपका income tax, government collect tax only, income tax के बारे में भाद में बात करेंगे, ओके, now उसके बाद जो आगे आप heading देख रहे हैं दोस्तों, आप देख रहे होगे direct tax और एक आपका indirect tax, schooling में आपने कहीं न कहीं इन दोनों के बारे में पढ़ा होगा के direct tax और indirect tax क्या होता है, got it? तो कुल मिलाकर, सीधी सी बात यह है, कि जो tax है, अगर हम types of tax की बात करें, तो tax को दो parts में, दो section में, दो categories में, divide करा गया है, पहला है हमारा direct tax, और सीधी भाषा में कहें, जो directly पे होता है, और indirect tax, obviously, जो indirectly पे होता है, तो direct tax is that tax which paid directly, indirect tax is that tax which paid indirectly, अब यह definition हम actual में किसी को नहीं कहेंगे, ठीके, concept इसका यह है कि direct or indirectly pay होता है, बड़ इसको कहने का तरीका, लिखने का तरीका एक अलग तरीके से होता है, what is that, मैं ज़रा उसके आपके बारे में बात करते हैं, कि direct tax basically होता क्या है, अगर direct tax को हम लिखें, जहां पर आप लिखेंगा साथ मेरे, जो short में आपको उसको बता रहा हूँ, direct tax से अगर हम बात करें, it is, it is paid by those, it is paid by those on which, on which it is imposed, on which it is imposed, जिसके उपर, जिसके उपर, टेक्स को इंपोस करा गया होगा, जिसके उपर टेक्स को लगाया गया होगा, वही इसको पे करेगा, वही इसको पे करेगा, जैसे, for example, मैं direct tax से example ले रहा हूँ, आपका जैसे की income tax, अब मैंने income generate करी, मालनो मेरी कोई particular income हुई, 10% tax देना है, तो मेरा 10% tax, for example, मैं assume कर रहा हूँ, वो 10,000 रुपे आया, मैं वो 10,000 रुपे मेरे पास report आ गई, form आ गई, 10,000 रुपे करने हैं, और मैंने आपको दे दिया o form, के यार ये मेरा tax है, तु पे कर दियो, भाई नहीं है, भाई नहीं है तु मेरा, पे कर दियो, है ना, प्लीज जानते हो ना कर दे ना, आप करोगे क्या, आप करोगे, definitely आप मना कर दोगे, ठीक है, के सर ठीक है, अपना पढ़ा रहे हो ठीक है, तो सीधी सी बात ये हुई कि government ने वो tax मेरे उपर impose करा और government को मैं ही पे करूँगा ठीक है मैं ही जिसके उपर impose हुआ है वही directly government को pay कर देगा ओके इस चीज को हम कहते हैं direct tax ठीक है और income tax उसका एक example होता है ऐसे ही wealth tax भी पहले लगता था हाला कि अब ये abolish हो गया है अब इसकी existence नहीं है खतम कर दिया गया इसको एंड ये similarly security transaction tax STT ये shares की खरीद बेच पर लगता है तो जब अब shares को खरीदते हैं तो share खरीदे आपने तो tax कौन पे करोगे भाई सीजी सी बात है जिसने खरीदा वही पे करेगा तो government को directly pay हो जाता है ओके तो that's the provision for direct taxation जिसके उपर impose हुआ वही उसको pay करेगा ठीक है बीच में कोई और नहीं है लेकिन जब हम बात करते हैं indirect tax की तो paid indirectly paid indirectly कैसे कैसे इसको अगर हम definition के साब से बोलें so it is like imposed imposed on a person imposed on a person but but partly or wholly वैसे partly होता ही नहीं है तो मैं सीधा लिख रहा हूँ holy लिख रहा हूँ holy के साब से definition लिख रहा हूँ but paid but paid by other but paid by other government ने impose किसी और पे करा impose किसी और के उपर करा लेकिन उसको pay किसी और ने करा है for example for example भई आप याप याप जो है shopping करने गए shopping करने गए और shop की पर से ये shop है shop की पर से आपने कुछ सामान बाए करा okay अब सामान बाए करा 100 रुपे का मान लेते हैं कर लेते हैं तो आपके पास सौमान आलो आपने ये चीज़ के पैन बाए करा that cost रुपीज हंडर्ड तो सो रुपे का आपने पैन खरीदा लेकिन शौप की पर ने क्या करा कि ये 10 रुपे जो है ये 10 रुपीज जो है इसमें एड कर दिए GST के नाम के और आपसे 110 रुपे ले लिए आपसे 110 रुपीज ले लिए so what you get actually आपको मिला क्या आपको मिला ये पैन पकड़ो जल्दी फटाफट से आपको मिला ये पैन ये पैन कितने का 100 रुपे का है 100 रुपे की चीज़ आपके पास आई 100 रुपे चले गए हिसाब समझ में आता है okay but ये 10 रुपे एक्स और राष्मनुपघ और कोर्मनुट वह ना सकती तो आपके पास से 10 रुपे गए किस के पास गए क्सके पास गए गये कर्या मैं ये 10 रुपे जो है ये शौपगीपर अपने पास नहीं रखेगा ये तो गोर्मनुटको दे देगा ये 100 रुपे के पास लहेंग इसके यह government के पास चले गए आगे तो यहाँ पर अगर आप देखें यह आपकी pocket से गए यह आप हो मादलो shop की पर मैं हूँ तो वो 10 रुपे tax के आप से मेरे पास आए और मैंने government को pay करा इन डारेक्ट tax government ने impose किसके उपर करा था एक तरह से देखा जाए तो मेरे को बोला था कि तुझे collect करना है कहां से वोई जो समान खरी देगा उससे clear तो impose मुझ पर हुआ collect मैंने आप से करा government तक पहुँचा दिया that is what indirect taxation that is what indirect taxation okay got it तो यह दोस्तो concept है हमारा taxation का जिसको हम divide करते हैं जो types के अगर हम बात करें तो दो पार्ट है आपका एक है आपका direct indirect और यह example हमने इसके देखें जैसे indirect tax में जिससे तो आप वाकिती होंगे सारे के सारे जिसस्ट नॉर्मली daily basis पर कुछ ना कुछ खरीद रहे हो एक्साइस duty एक्साइस duty यह आज भी पेट्रोल पर और लिकर के उपर लगती है क्योंकि पेट्रोल लिकर अभी जीस्ट के दायरे में नहीं है ठीक है पेट्रोल शायद आने वाले समय में आजा है लिकर को तो बाहर ही रखा गया है कस्टम ड्यूटी बाहर से कुछ समान वगयरा खरीते हैं या बेचते हैं उस पर कस्टम ड्यूटी लगती है तो यह टेक्सेशन का दायरा है बट फॉर आर स्टेडी जब हम यह आपका सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं जब हम इनकम टेक्स की बात कर रहे हैं अभी जो हमारा सफर है अभी जो हमारा कंटेंट है तो हम जो चीज पढ़ने जा रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमारी इनकम टेक्स को लेकर है तो इसके साथ ही इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हमने यहां पर लिखा हुआ है आपका जिसे डारेक्ट टेक्स की बात करें तो ये डारेक्टली जो इनकम है या वैल्थ है उसके उपर लगाते हैं वैल्थ तो मतलब अगला खतम हो गया है वैल्ट टेक्स जबकि उधर अग हम बात करें तो ये goods and services के consumption को लेकर लगता है उनकी pricing के ओपर indirect tax लगता है और cdc बात है यह directly paid होता है जिसके ओपर imposed होगा वो ही उसको pay करेगा यह process हमने भी समझा और यहाँ पर indirect way में इसको pay करा जाता है ठीक है यह repeat हो रहा है आपका यह income पर लगेगा यह goods and services पर लगेगा burden की बात करें तो यहाँ पर burden shift नहीं हो सकता था जैसे हमने बात करी थी income tax की merit tax की तो मेरा tax आप पे नहीं करेंगे आप मना कर देंगे तो मना कर दिया आपने cdc बात है तो मुझे ही pay करना पड़ा जो tax का burden था मैं shift नहीं कर पाऊंगा but yes special that's the main feature of indirect taxation कि यह buyer के उपर shift हो जाता है हमारे वाले example में जो उपर example हमने लिया government ने GST मेरे उपर impose करा था जो भी तो sale will करेगा समान बेचेगा वो हम तिरे को collect करना है मैंने आपके उपर transfer कर दिया था so burden इसमें shift हो जाता है ठीक है यह yearly basis पर collect होता है साल के end में एक साथ पूरा हिसाब किता बताओ लेकिन यह जब goods को बेचा जाएगा तभी इसकी जो tax session है वो apply होगी और यह example हमने इसके देखे got it so that's the scenario for this introduction about direct and indirect tax और हमें क्या पढ़ना है हमें पढ़ना है आपका income tax इस वाली series में got it so now तो समय की बरबादी किये बगैर हम जरा आजाते हैं अपने income tax law के उपर के भई अब आपने बात तो करी के income tax हमें पढ़ना है तो income tax होता क्या-क्या है जरा हमें यह भी बताईए कि income tax हमारा होता क्या-क्या है ध्यान देंगे दोस्तों अभी बुक से तो अंदाजा लगी गया होगा ना जो बुक आपके पास है कि अच्छी खासी है इंस्ट्यूट का material भी काफी बड़ा है हमने उसको थोड़ा समराइस करा है कोशन्स वगरा डाले है ठीक है फाइनल में और साइस बढ़ जाएगा किताबों का डरना नहीं है ठीक है डरना नहीं है समझना है पंड़ी आसान है बिल्कुल हो जाएगा को अगर बन भी जाती है तो ये कभी चेंज नहीं होती नहीं चेंज भी होती रहती है तो जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हम पढ़ने जा रहे हैं उसको हम कहते हैं ये हमारा income tax laws क्या कहते हैं income tax laws किस तरह से tax लगेगा किस तरह से income calculation होगी क्या other rules and regulation है किसको income मानेंगे किसको नहीं मानेंगे, बहुत सारी चीज़े हैं, तो जो बुक आपके पास है, वो क्या है? वो income tax laws है और उसके अंदर वो सारे के सारे तमाम provisions जो हैं, वो उसके अंदर लिखे हुए हैं, got it, clear? अब बात ये है कि जो income tax law है, वो किन-किन चीज़ों से तयार हुआ है, किन-किन चीज़ों से तयार हुआ है, तो मैं आपको बता दू, ये जो सारे rules हैं, सारी regulations हैं, provisions हैं, हमारे income tax laws के, ये लिखे हुए हैं, हमारे income tax act 1961 में, ठीक है, हमारा जो country का income tax act था, वो 1961 में existence में आया था, आजादी हमें मिली, 47 में, हम Republic हुए, हमारा अपना law चालू हुआ, कब 1950 में, हम Republic Day, Independence Day, इनके accordingly मनाते हैं, बट येस, जो income tax थी हमारी, जो taxation के rule थे, income taxation के, वो British वाले ही continue हो रहे थे, तो 61 में, जो हमारा income tax act है, वो आया, और वो हमारा भी तक चल रहा है, ठीक है, अब ऐसा नहीं बोलेंगे, कि जो rule 1961 में बने थे, वो ही अब तक चल रहे हैं, नहीं, हर साल change होते रहते हैं, got it, so 1961 में, हमारा income tax act आया था, गॉर्मेंट ने इसको बनाया, हमारा constitution, गॉर्मेंट को tax law में total 298 section है, जो अलग-अलग rules हम देखेंगे, सारे के सारे हमें नहीं पढ़ने इस level पे, final के लिए भी बचाएंगे काफी सारा, बाकी content वहाँ पे आपको करवाऊंगा, okay, फिलाल अभी खेर, हम, जो selected हमारा content होगा, वो हमें देखना है, got it clear, अच्छा, एक knowledge वाले चीज़ में आपको बता दूँ, जसा कि मैंने भी बोला, के जो tax laws है, ठीक है, जो income tax act है, जो rules है उसके, वो बनाने का right हमारा constitution, हमारा सवीधान government को देता है, right, कौन सी government को देता है, दो government होती है, right, एक है हमारा CG और एक होती है, SG, आपका central government and state government, right, central government, central government, हर तरह की income के लिए rules, provisions बना सकती है, except, except agricultural income, except agricultural income, okay, याद रखेंगे, state government को अधिकार है, कि वो agricultural income पर tax लगा सकती है, agricultural income पर tax लगा सकती है, but, but, from since old time, after the independence, agriculture income पर किसी भी प्रकार का कोई tax नहीं लगता है, तो एक तरह से, जो पूरा management है, taxation का, वो central government ही कर रही है, state government सिर्फ agriculture income पर tax लगाती है, जो भी OPM, अफीम वगेरा, कुछ मतलब, जो ठीक हम category नहीं मानते, अगर उनकी खेती होती है, दवाईयों वगेरा में उसका इस्तमाल होता है, अगर उसकी खेती होती है, तो वहाँ पर government थोड़ा बहुत tax लगाती है, okay, so, सीधी सी बात है, ये right इन दोनों के पास है, got it, so, income tax act, दोनों government ने, दोनों मतलब हमारे constitution ने right दिया, कि आपको अधिकार है, law बनाने का, law तयार करा गया, और 298 total section हमारे income tax act में है, okay, अगला है income tax rule 1962, 1962, okay, जैसा कि मैंने बोला कि 1961 में act तो आ गया, लेकिन, लेकिन, क्या जो rule, जो law उस time पर बने होंगे, जो income का slab 1961 में decide हुआ होगा, क्या वही अब तक follow होगा, obviously नहीं, बिलकुल नहीं, ये year by year by year, लगातार change होते रहते हैं, okay, तो ये change करने का right है, जो change करने का right है, किसको central government को, किसको central government को, state government तो side ही होगी, ठीक है, central government को, वो income tax rule 1962 देता है, जो हमारे act के section, section 295 में लिखा हुआ है, ये चोटी-चोटी चीजे हैं, अगर आपको पता हो तो बहुत अच्छी बात है, इससे अपनी जो अपनी knowledge है, उसको enrich करने में काफी help मिलती है, अपनी explanation को, अपनी answers को better way में present करने का बहुत अच्छा benefit हमें मिलता है, clear, ये point इसके अंदर आया, साथ ही annual finance act, इसको मैं short में लिख रहा हूँ, ये budget है, right, ये budget है, clear, budget हर साल पेश होता है, हर साल हम देखते हैं, speech finance minister हमारी country के देते हैं, और उस budget में सबसे interesting part यही होता है, जो normally हम अक्सर सुनते हैं, कि यार इस बार income tax की rate क्या रहेंगे, क्या rate कुछ change होंगे या नहीं, क्या government कुछ नई saving scheme लेकर आएगी या नहीं लेकर आएगी, ये सारी चीजें हमारी country के budget में होती है, उस budget का एक section होता है, छोटा सा, उसमें खाली government budget में यही तो नहीं बोलते हैं income tax के बारे में, और बहुत सारी बातों के बारे में discussion होती है, construction को लेकर, transport को लेकर, infrastructure को लेकर, लेकिन जिस section में, जिस part में, जिस part में, जिस provision में हमारा क्या नाम है, ये tax rate लिखे होते हैं, नई schemes वगरा लिखी होती हैं, वो होता है, उसका part होता है, annual finance act, what annual finance act, got it, clear, now, आगे बढ़ते हैं ठीक उसी तरीके से, circulars issued by CBDT, circulars issued by CBDT, ये आपका आता है, obviously, किसके अंदर, मतलब इसकी full form क्या है, central board of direct taxation, note कर लेंगे इसको, central board of direct taxation, ओके, और जैसे, government को power मिली, rule के थू जाने की section 295 में, यहाँ पर, section 119, 119, of our income tax act, CBDT को, central board of direct taxation को ये अधिकार देता है, कि आप अपने circulars issue कर सकते हो, आप अपने circulars issue कर सकते हो, what is a circular, circular क्या है, जरस के बारे में discussion करते हैं, what is circular, ध्यान दो, जैसे की, जैसे की, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, हमारी presentation उधर आजाएगी, जैसे की, मैं यहाँ पर आपको बताओं, ठीक है, ध्यान देंगे, normally, जैसे अभी, इस साल का भी budget आने वाला है, भाई, February में, February 2021 में, हमारी country का जो budget है, वो पेश हो जाएगा, जो budget है, वो पेश हो जाएगा, फेब, बजट में क्या होता है, कि आने वाले एक साल, आने वाले एक साल, यानि के, 1st April, 21 से लेकर, 31st of March, 22 तक, हमारे कुछ income tax के जो rules हैं, वो follow होंगे, वो हमें मानने पड़ेंगे, जो हमारे budget में कहे गए हैं, हर financial year के लिए हमारा budget बनता है, अब ये होता कैसे budget में आपने बहस देखी होगी, जो हमारे finance minister है, वो बिल पढ़ रहे हैं, अलग-अलग मुद्दे बता रहे हैं, उदर से हे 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 हो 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 ने लग जाती है, महुला देखती हैं लोकसभा का, अब उसमें बहुत सारे point है, अब उसमें finance minister ने सारे point बोले, ओके, बोलने के बाद, कई कुछ points पर, भाई बहुत सारे points हैं उसके अंदर, लेकिन कुछ points पर सहमती नहीं हुई सब की, कि यार ये tax rate थोड़ा कम लगा है, या ये tax rate थोड़ा ज़ादा लगा है, limit थोड़ी कम मिली है, तो कुछ points पर सहमती नहीं होती सब की, तो government क्या करती है, कि यार इन दो, एक दो point के लिए, दो-तिन point के लिए, बजट को थोड़ी नहीं रोका जाएगा, what it, ठीक है, इन points को side रख दो, इन points को side रख दो, कोई दिकत नहीं है, and, and, बाकी pass कर दो, बाकी सारे point तोके करो, तो वो बाकी सारे point तोके हो जाते, और कुछ points side रह जाते हैं, ठीक है, अब उन points को दुबारा से study करने का, जो एक तरह से responsibility है, वो दी जाती है CBDT को, Central Board of Direct Taxation को, कि यार देखो यार, वो माने इन points पर, जड़ा देखो, दुबारा recall करो, उसमें क्या हो सकता है, तो अब इसमें क्या नाम है, दो महीने, तीन महीने, चार महीने लग गए, समय थोड़ा जादा हो गया, ठीक है, साल शुरू हो चागा है, लेकिन समय थोड़ा स्टार्ट जादा हो गया, तो government ने क्या करा, government बोले तो CBDT ने क्या करा, Central Board of Direct Taxation ने क्या करा, उन्होंने जुलाई में, उन्होंने जुलाई में, एक circular निकाल दिया, और उसको अख़बार के जरिए, इंटरनेट के जरिए, सर्कुलेट कर दिया, इशू कर दिया, पहुचा दिया जनता तक, कि वही ऐसा है, कोई फलाना फलाना पॉइंट रह गया था पिछली बारी, और उस पर हमने अब study कर ली है, और ये rate रहेगा, ये limit रहेगी, गौर्वेंट उसको notice के through बता देती है, और कह देती है, कि ये rule, ये rule, ये वाला जो rule है, ये हम निकाल तो रहे हैं जुलाई में, निकाल तो रहे हैं जुलाई में, लेकिन लागू ये एपरिल से होगा, जो apply है ये, एपरिल से होगा, ठीक है, तो कहानी में अगर आप देखो, तो एक तरह से बीच-बीच में, वो class में नहीं होता है, monitor आके बोल देता है, कि भई चलो ये period इसका फटा-फट से, अरे copy जमा करो, वगएरा वगएरा, आप ये assignment जो था परसो जमा करना था, नहीं कली करना है, होता है ना ऐसे, बीच-बीच में कोई भी information, तो उसे मूलते हैं, Circulars issued by CBDT, तो इसके जरिये भी हम फैसला लेते हैं, अपने जो rules वगएरा हैं, उनको बनाया जाता है, ओके, got it, ये clear हुआ, चलिए, वापस आते हैं, इधर आईए थोड़ा सा, ओके, now, अब उसके बाद, ऐसे ही, अगला point हमारा है, case judgment, case judgment, दोस्तों, कई बारी क्या होता है, कुछ चीजें, कुछ situation, ऐसे arise हो जाते हैं, जिनके बारे में, हमारे income tax law में, पहले कुछ नहीं लिखा था, x, y, z, कुछ भी, तो उसमें तो, उस case में फिर government तो कहती है, tax लगेगा, लेकिन जो, जिसकी income create हुई है, वो मना कर देता है, कि भई, ये तो act में नहीं लिखा, हमें क्यों tax दूँ आपको, ऐसे तो नहीं होगा, है ना, सिर्दी सी बात है, अब फिर, case हो जाता है, case चलता ह government करिए भी, पैसे low इससे, और go कहरा, मना करा, तो case चलता है, Supreme Court अपना, High Court वगएरा में, और जब उस case का फैसला आता है, ना, टेक्स पे करा या नहीं करा, whatever, वो तो depend करेगा, law पर, ठीक है ना, उस law, उस फैसले को, उस decision को, उस judgment को, law बना दिया जाता है, क्यों, कि यार अ अब ऐसी कोई situation, अगर आगे आपकी arise होगी, तो सीजी सी बात है, इसी जो फैसला अभी लिया गया है, उसके आधार पर, automatically उसका भी फैसला ले लिया जाएगा, उसके लिए दुबारा से case लड़ने की जुरत नहीं है, तो जो फैसले लिये जाते हैं हमारे Supreme Court, High Court में, वो भ हमारी Government, Central Government, और इसका ये छोटा लड़का, ये CBD, ये Government नहीं बनाया होता है, तो कोई भी notification, कोई भी notice, अलग तरीके से नया कुछ भी जारी कर दे, Rules and Regulation, जैसे वो भाई और वहनाओ, आज से पांसोर हजार के note, नहीं चलेंगे, ठीक है, ऐसा हो गया था ना, that's what, तो और अ ने आपना जारी करी थी, तो ये सारी चीजें हैं, जिन से मिलकर हमारा Income Tax Law बनता है, तयार होता है, और इसके Income Tax Law के अंदर लिखे गए Rules के बिहाफ पर हम decision लेते हैं, अपने Income Tax का, clear, got it, चलिए, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो इन सब कि हमने यहाँ पर जो explanation है, वो भी अपना लिखी हुई है, तो जैसा कि आपका यहाँ पर बोला गया है, Income Tax Act 1961, ये आपका 1st April 1962 से शुरू हो गया था, Act 61 में बनके तयार था, पास करवा लिया था, लागू 1st April 1962 से बोला गया, 298 शायद ही मैंने बताय थी, ये section हमारे exist होते हैं, और total 14 इसमें schedule हैं, sections आपके, sections के अलावा, ओके, और section के अंदर अपने, जो होते हैं, clause और subsections वगयरा होते हैं, अपने, जो bracket वो हम पढ़ेंगे भी आगे चलगे, subsection वगयरा जो भी है, तो खेर ये इतना depth में आपको नहीं जाना, ये law का हिस्सा बन जाता है, आपको बस मालूम होना चाहिए, overview, इन चीज़ों में तो, इन चीज़ों में तो, okay, clause जैसे के आपका ये example यहां पर दे रखे हैं, you just have to read over it, हाँ, ये चीज मां जरूर बताऊंगा, अकसर ये word आपके आजाते हैं, proviso and explanation, a section may also have provisos and explanation, proviso क्या होते हैं, it gives exceptions to the provision, जो rule बना हुआ है, जो section लिखा हुआ है, उसकी exceptions, उसकी exceptions, कि ये provision यहां लागू नहीं होगा, ये section यहां लागू नहीं होगा, उसको हम proviso कहते हैं, और yes, explanation तो हम जानती हैं, कितना लिख चुके हैं already, इतने paper भरे हमने, जो clarification होती है, कोई भी related, उसको हम explanation कहते हैं, got it, clear, चली आगे बढ़ते ह हैं, ऐसा ही annual finance act की मैंने आपके बारे में बात करी, जो हमारा ये budget होता है, parliamentary session में, जो आपका budget paste होता है, उसको annual finance act कहते हैं, इसमें tax structure के बारे में पूरी information होती है, जब finance minister, क्या नाम है, संसत भवन में घुसते हैं, अपना budget paste करने के लिए, तो वो जो budget होता है, तब वो bill हो होता है, और जब पूरा हंगामे के बाद बोलते हैं, कितने agree है, ऐसे करके हाथ खड़े करते हैं, okay, कि हाँ हम agree है, मतलब, जब सब सहमत हो जाते हैं, कि हाँ, okay, तो वो जो bill है, वो act बन जाता है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए, ज़रूरी है, कि what is the difference between a bill and an act, तो जो bill है, वो pass होने के बाद act बनता है, existence में आता है, okay, amendments का मतलब होता है, change, पिछले साल क्या rule था, इस साल क्या apply होगा, उस changes को हम amendment कहते हैं, और rate, TDS, advance tax, इसको अभी आप ignore करेंगे, ignore क्यों क्योंकि अभी इन चीज़ों का मतलब आपको नहीं पता है, तो ये chapters हम पढ़ने वाले हैं अपने slaves में, so don't worry about that, okay, उसके बाद income tax rule के हमने बात करी, ठीक है, CBDT, government ने इसको establish करा हुआ है, अपने administration के लिए, notifications, जो government अपनी जारी करती है, circulars, जो CBDT जारी करता है, ये अभी हमने सारा का सारा पढ़ा, और yes, case loss, जो हमारे high court में, हमारे supreme court ने, जो जारी करें है, अल अभी तक की discussion के बिहाफ पर हमने अपने जो points है, वोट देखे, अभी तक हमने समझा के tax हमारा है क्या, पहले तो tax का meaning समझा, उसके अंदर हमने income tax की बात करी, कि भई, income tax हम पढ़तो रहे हैं, लेकिन ये बना कैसे है, उसके components हमने देखे, अब शुरू करते हैं, content start करते हैं अपना हम definitions का, कुछ basic चीज़ें हमें मालूम होने चाहिए, हम पढ़ने तो जा रहे हैं, ठीक है, अगर हम बात करें, कोई भी topic हमने पढ़ा, कोई भी chapter होता ना, कि social studies में पढ़ते थे, अपना geography में पढ़ते थे, कि today we are going to discuss about this chapter, this particular topic, तो वो chapter किस से related है, उसमें जो terms हम इस् हो जाता है, okay, तो जैसे बोल रहे हैं, जैसे science में बोल दिया, कि ये फलाना हमने पैनों पर उचाला और ये नीचे आया, और gravitational force उसका, इसनी speed से इसको खीच रहा है, वगर वगर, I don't know, क्या-क्या था, नमस्ते कह दिया था 10th के बादी, ठीक है, क्योंकि आप लोगों से मि करते हैं, हाँ, एक चीज़ आप याद रखेगा, हाला कि law में ये आपने already शायद पढ़ लिया हो, या observe भी करा हो, किसी भी act में, किसी भी act में, mostly, I think, I'm sure, यतने में ने पढ़े हैं, उतने में तो यही है, जो basically definitions होती हैं, वो याद रखेगा दोस्तों, हमेशा section 2 में लिखी रहती हैं, और वो भी alphabatically orders में, alpha लिख देता हूँ, मैं आपको समझा जाएगा, alphabetically order में, मतलब जो इसकी definition A से शुरू हो रहीगी, वो starting में आ रहा होगा, ठीके, उसके बाद A, B, C, D, आप समझ गए, ठीके, इस order में लिखी रहती है, section 2 में होती है, okay, so but obvious है, जैसा कि मैंने बोला, income tax बहुत ज्यादा vast है तो सारी definition हमें नहीं discuss करनी है, सारी definition नहीं discuss करने वाले हैं, जो major definitions है, जो मालूम होनी चाहिए, हम उसके बारे में discuss करेंगे, हाँ, जब कोई particular chapter हम discuss कर रहे होंगे, तो उसमें इस्तिमाल होने वाली definition वहाँ पर पढ़ी जाएगी, okay, तो सबसे पहली definition जो हमारी है, कि हम कौन हैं, हम भारत हैं, हम एक देश हैं, okay, और वो देश, वो इंडिया, वो है क्या, क्या चीज कवर कर रहा है इंडिया, तो सबसे पहले, सबसे पहले अगर हम ध्यान दें, यहाँ पर, that is territory of इंडिया, ठीक है, इंडिया के अंदर क्या क्या आ रहा है, territory of इंडिया, तो वो जो प्लस और देता है हमें हमारे मैप में ठीक है बड़ा प्यारा सा जम्मू कश्मीर से लेकर उपर अब तो हो गया ना तो इसाब बराबरी कर दिया सब कुछ अपना यह है जो नहीं है देखेंगे बाद में पर ठीक है अब तो वह कन्फीजन खतम हो गई तो जम्मू कश्मीर से दिखाई देता है देट इस इंडिया प्लस और इंडिया क्या क्या है टेरिटोरियल वाटर ओफ इंडिया and sea beds and subsoil underlying such water what is that ये क्या होता है देखो कभी गए हो गोवा घूमने तुम्हारा तो cancel ही होता रहोगा बहुत सारों से पता है पैरेंट्स कहां जाने देते है पर पिक्चरों में तो देखो पिक्चरों में देखो तो खुश होना भी आजकल ठीक है तो गोवा आया किसी और मतलब सीज़ी से बाद समुद्र के किनारे ठीक है तो समुद्र के किनारे हम क्या देखते है यह जैसे यह सीज़ी सी बात यहां पे पेड़ हैं आपके यहां पे लोग हैं घर बने हुए और उसके बाद जब जमीन खतम हो जाती है जो TWI है territorial water of India ये international जो agreements है वो ये कहते हैं जो मिट्टी है मिट्टी है खाली वो ही इंडिया नहीं है याद रखिएगा उसके आगे 12 NM यानिके 12 nautical miles तक इंडिया है वो जो पानी है ना 12 nautical miles लगभग 21 km के आसपास और बढ़ता है तो वो भी इंडिया ही है ओके मैप तो है वो भी इंडिया है प्लस प्लस खाली ये पानी की सताय नहीं इसके नीचे ये जो म्रेत है यहाँ पे अपने कुछ अपना होता ना वो कोरल्स वगरा है यहाँ सब कु पागिया है मिट्टी आगए फिर से ये भी इंडिया है इसको भी इंडिया कहा जाएगा ओके एक्स्क्लूसिव इकनॉमिक जोन एक्स्क्लूसिव इकनॉमिक जोन कस्टम में आईएगा तब डिटेल में इसको आपके साथ चर्चा होगी कस्टम एक्ट में फिलहाला भी तेल निकालने का काम कुछ मिनरल निकालने का काम समुद्र वगएरा में कर सकते हैं वो पार्ट भी इंडिया का माना जाएगा और एनी अधर स्पेसिफाइड मेरिटाइम जोन एंड एर स्पेस अबव इट्स टेरिट्री एंड टी डॉई आई तो मेरिटाइम जोन यहाँ पर एंड माननी को बार वगरा के लिए स्पेशली जो बिलकुल हटके हैं न बट इस आर पार्ट ऑफ एंडिया ओके और हां एर स् यह मिट्टी हमारी है तो इसका मतलब यह नहीं के हवा किसी और री है उसके वो लाको खोब आ तो ये एक definition जो इंडिया की हमें मालूम होनी चाहिए कि क्या क्या चीज़े cover होती है आगे बढ़ते हैं अरे बाप रे ये हुई ना बात अब आई है definition तो अब आई है असली definition and that is what assessi that is what assessi ये word सबसे जादा हमारा इस्तेमाल होने वाला है हमारे इस पूरे syllabus में and that is what assessi अच्छा उपर अभी definition देखी थी आपने देखी थी ना क्या था section अभी मैं वैसे short में बताऊँगा आपको section 2 ठीक है आपका definition का मैंने बोला और section 2 section 2 के साथ जो अंदर है 25A इसको subsection कहते है section के अंदर जो बाकी point लिखे हुए point के अंदर point तो point ये section है उसके अंदर का जो point है subsection है got it अब जो इंडिया की definition है वो 25A में लिखी हुई है subsection है ना इसको याद रखेंगे जरा assessi की बताना सर वो 7 में लिखी हुई है वो 7 में लिखी हुई है so A A7 पे है A7 पे और भी A से definition होगी but assessi A is in 7 but India I 25 मैंने वोला ना alphabetically ये alphabetical orders में हमारी definitions शुरू होती है तो इंडिया की आपने पढ़ ली हाँ assessi की आपको definitely याद रखनी है एक important definition assessi की अब सवाल ये है कि assessi होता क्या है तो हमारा section 2 subsection 7 क्या कहता है कि who is assessi definition पर जाने से पहले मैं short मैं बता दूँ आपको जिसके लिए calculation होगी जिसके लिए calculation होगी किसकी calculation income की calculation क्या निकालेंगे उस पर text निकालेंगे उसको बताएंगे कब तुझे जमा करना है कितनी saving करनी है बला बला बहुत सारी चीज़े पूरी consultancy वो assessi होता है वो assessi होता है इस syllabus में हम क्या करने वाले हैं हम भई कोई भी particular question हमें होगा उस question में कोई नाम होगा Mr. Ra, Mr. Shyam, Mr. Abdull ठीक है, Rajesh जी, Rakesh जी इन्होंने इतनी income generate करी इनका tax निकालो, ये फलाना company A.B. Limited, X.Y. Limited ठीक है, कोई भी limited है ना, तो सीधी सी बात यहां पर क्या निकल कर आई, कि जिसके लिए tax calculation होती है जिसका हिसाब किताब लिया जाता है जो tax pay करता है वो assessi होता है तो short में तो ये है हमारी definition ठीक है, short में तो हमारी definition ये है, ओके, but obviously law पढ़ रहे हो भी है ऐसी थोड़ी ना, ठीक है, पूरा explanation, proper consideration हमें माननी पड़ेगी तो हमारा section क्या कहता है assessi कौन है, तो पहले तो उसने बिल्कुल साफ शब्दों में बता दिया कि हर प्रकार का any tax or any other sum of money is payable under this act उसे assessi बोला जाएगा जिस व्यक्ति को tax pay करना है और कुछ और भी pay करना पड़ सकता है, penalty वगएरा late payment करी है, interest लगा है कुछ भी, वो assessi होगा clear, it includes थोड़ा सा अब इसको elaborate करते हैं, पहला क्या है tax payable, तो यह तो यही वाली बात होगी ठीक है, जो tax pay कर रहा है, उसको हम assessi बोलेंगे, साथ ही preceding started जिसके खिलाफ कोई preceding start हो चुकी है, tax वगरा calculate करने की, वो भी assessi माना जाएगा, जैसे for example यह वाला example दिया था न, मैंने भी कि वो assessi क्या नाम है, क्या रहा है कि income generate हो गई, वो law में नहीं लिखी थी अब case चल रहा है, तो सीधी सी बात है, preceding start हो गई है, काम धाम उसका शुरू हो गया, tax calculate करने का कितना बनेगा, वगरा वगरा, तो उसको भी assessi माना जाएगा ठीक है, उसके बाद हाँ, यह वाला point, deemed assessi, यह अच्छा point deemed assessi, और इसमें मैं एक word आपको बता दू रिपर्स रिस्पेक्ट ऑफ हिम, निगल है मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, that is what आपका रिफंड वाला हाला की इधर भी आ रहा है, बट मैं यहाँ पर भी रिफंड लिखता हूँ दो एक्जामपल देता हूँ जैसे कि for example एक ना TDS होता है, भी यहाँ पर लिखा नहीं है मतलब थोड़ा मैं आपको advance में बता रहा हूँ TDS, tax deduction at source उसमें क्या होता है जब income generate होती है उसी time पर tax काट लिया जाता है जैसे for example, मैं आपके पास employee हूँ नमस्ते मालिक जी ठीक है, मैं आपके पास employee हूँ ओके, आप मुझे पगार देते हो, पगार देते हो मैं 10,000 रुपे महीना, है न 10,000 रुपे, क्या हो दाज कल 10,000 रुपे मालिक थोड़ा बढ़ा दो, तो आपने भी वही से कोई टेक्स नहीं लगता, अब वो next chapter में discuss करेंगे, वर फिलहाल obviously 1,20,000 रुपे पर कोई भी टेक्स नहीं लगता आप क्या करते हो, आपकी पापी नजर मेरे उपर आपकी पापी नजर क्या, 10,000 रुपे देते तो हो, उसमें से भी 1,000 रुपे टेक्स के काट लेते हो, ओके, तो अब TDS, Government Rules के साब से, वो आप सीधी सी बात है, आपने काट लिया, अब नतीजा क्या निकल कर आया यहां पे, कि आपने हर महीने मेरा 1,000 रुपे टेक्स काटा, साल का मेरे नाम के हिसाब से, फिर भी मेरे नाम के, इंकम के हिसाब से, मेरे नाम का 12,000 रुपे पहुंच गया है, मैं क्या हूंगा, Government से जी, आपस दे दो, Government के वापन नी बनता था, इन्होंने काटा है, आपके रूल बना रखे थे जो मेरे तनकायत नहीं है, वापस दे दो, तो Government केते हैं, ठीक है, दे दे देंगे वापस, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, हमें लिख कर दीजिए, हमें ये रिपोर्ट जमा करिए, अपनी के ऐसे से फलाना फलाना इतने पैसे यहां से काटे गए, उस चीज़ को कहते है, रिटन, यानि के इंकम टेक्स रिटन, तो मैंने इंकम टेक्स रिटन, जब मैं फाइल कर देता हूं, तो भले ही, भले ही मैं टेक्स पे नहीं कर रहा, मैं गौर्मेंट से वापस टेक्स मांग रहा हूं, वापस टेक्स मांग रहा हूं उसको बूला जाता है आपका deemed assessi मैं कौन बन गया मैं था तो नहीं payable तो नहीं बनता था बट मैं बन गया फिर भी return वगएरा मुझे file करने पड़ी तो that is what आपका deemed assessi ऐसे ही company के अगर हम बात करें company के ओपर text लगता है clear company की जो income है उसके ओपर text लगता है but company थोड़ी ना कुछ होती है company को कौन चलाता है director चलाता है okay कौन चलाता है director चलाता है तो directors are like deemed assessi for the for the आपका क्या नाम है company कि उसके उसके लिए उसको responsible कौन होंगे आपके director होंगे that is what deemed assessi okay yes and last point is legal sorry legal representative representative या रिप्रेजेंटेटेटेटिव असेसी हम इसको बोलेंगे normally होता ना जैसे के movies में देखते हैं के भई एक बच्चा है छोटा सा आपका पांच है साल का एक accident में विलन ने उसके parents को मरवा दिया पूरा कभजा करने के लिए लेकिन जैसे वो कभजा करने पहुँचता है तो एक वसीयत सामने आ जाती है कि भई ये जब तक बच्चा 25 साल का नहीं होता है सब कुछ इसके नाम रहेगा फैक्टरी फैक्टरी सब इसके नाम रहेगी और इसको कुछ हो गया तो सीड़ी सी बात है सब गवर्मेंट के पास चला जाएगा होता ना ऐसा बहुत सारी चीज़े होती है तो कंडिशन क्या नतीजा क्या निकल करा है हाँ हाँ कि विलन को कुछ नहीं बिला और उल्टा अब 25 साल तक उसकी सेवा और करने पड़ेगी तो यहाँ पर क्या है अब वो जो छोटा सा बच्चा है पांच-छे साल का दस-बारा साल का उसको थोड़ी ना पता है टेक्स किया है बट जबकि सारी की सारी इंकम उसके नाम पे जनरेट हो रही है तो इन दाट सिचुएशन जो उसके बिहाफ पर टेक्स भरेगा जो उसके बिहाफ पर टेक्स भरेगा यह नहीं कि जो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटेटिव है उसे असेस्सी कहा जाएगा ओके तो यह हमने यहाँ पर असेस्सी की जो कंसेप्ट है उसको हमने डिसकस करा इसके अलावा आपका असेस्सी बाइ डिफॉल्ट कभी आपने पिछले दो तीन सालों में टेक्स नहीं भरा था लेकिन टेक्स था आपका निकल के आया गौर्मेंट ने पता लगाया आपको नोटिस भेजा तो अब आप असेस्सी थे तो नहीं पर बन गए तो यह हमने असेस्सी की डेफिनेशन यहां पर लिखी और जैसा की हम यहां पर देख रहे हैं कि स्टार्टिंग में था तो आपका यह सेवन के अंदर सब सेक्शन सेवन के अंदर यह पॉइंट हमारा कवर हुआ था चलिए आगे आएंगे हम अब आगे बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण डेफिनेशन पर एक और इंपॉर्टेंट डेफिनेशन पर अब देखो अब देखो देखो परसन परसन बोले तो असेस्सी बोले तो ए स्टार्टिंग में सेवन है ना इंडिया आए थोड़ा के चला गया पच्छिस टूंटिफाइव ए परसन पी ये थाटी बन पर पहुँच गया तो अलफबेटिकल ओडर में हमारी जो डेफिनेशन हैं वो लिखी जाती है सेक्शन टू में खिर परसन की बात करते हैं टेक्स किसके उपर लगेगा बात ये है कि जो टेक्स है वो किसके उपर लगेगा किसके उपर एग्जिस्टेंस आएगी कौन कौन टेक्स पे करेगा तो गौर्मेंट ने बोला अपने कॉंस्टिटुशन में कि परसन को टेक्स देना पड़ेगा अब यह person कौन है मैं आप हमारे जैसे आम लोग कौन है कौन है वो बोलो बोलो कौन है ठीक है कौन था रसोई में कौन था नहीं रसोट वटैवर जो भी था कौन है जो आपका tax pay करेगा तो ध्यान रखेगा government ने बोला government ने बोला कि person जी जो है हमारे 31 वाले person जी 31 वाले ठीक है tax pay करेंगे कौन है यह person इसमें भाती भाती के लोग है तरह तरह के इसमें लोग है जो cover करे गए है एक तो है साधारन सा प्रानी individual एक दो पैरो वाली प्रजाती individual person person individual हम जैसे आम लोग ठीक है वो आपके person के अंदर include होंगे कहने का मतलब जो tax है वो person के उपर लगाया जाएगा जब हम बोल रहे है तो उसके अंदर जो सबसे पहली category आती है वो क्या है individual जो भी human being होते है ठीक है जो भी human being होते हैं ठीक है ऐसे ही जो special cases है इसको कोई बात नहीं अभी आप इसको छोड़के चल सकते हैं क्योंकि ये बहुत डेप्थ हो जाएगा अभी धीरे धीरे cover हो जाएगा आपका बड़ इन शॉट अगर हम बात करें individual human beings अच्छा और कौन-कौन है और context देगा जी ऐसा है जो HUF है हमारा Hindu undivided family business studies 11th class पढ़ा था हमने yes Hindu undivided family एक family अपने एक respective business में involved है वो ही काम करती है सबसे घर का बड़ा आदमी manager होता है जिसको हम करता कहते हैं जो कुछ नहीं करता है registered मेरे ख्याल से 100 भी नहीं होगी इंडिया में जहां तक जहां तक मुझे थोड़ा अंदर जाजा बाकी होब सकता मैं गलत हूँ but yes Hindu undivided family के थूँ अब business बहुत कम होते है क्यों कम होते है क्योंकि अब yes अगला point यानि के हमारे partnership firms अब जादा exist होने लगए है लोग partnership के थूँ जादा काम करते है तो इसी लिए जो partnership firm है उनको भी person की category में रखा हुआ है मैंने और आपने मिलकर कोई business plan decide गरा के चलो भई ये फलाना काम करते है production करेंगे चीज करेंगे services देंगे जो भी हम दोनों ने आपस में मिलके पैसा लगाया invest करा so we formed a partnership okay के भई we and आपका नाम क्या हाँ जी विनीत and ये विनीत and आप associates partnership firm है तो जो income calculate होगी मेरी separately calculate नहीं होगी आपकी separately calculate नहीं होगी हम दोनों की combined in the name of partnership firm create होगी okay उसको उसके उपर tax लगाया जाएगा हमारी income दोनों की अलग अलग नहीं treat होगी तो कैसे calculate होती ही वो हमारा slabus में है आगे okay but the thing is tax apply होगा partnership firm के उपर got it आगे बढ़ते हैं ऐसे ही हमारा आता है yes company company को भी person की category में रखा गया है कि जो tax लगेगा वो reliance industry के उपर लगेगा location बानी के उपर नहीं लगेगा tax जो लगेगा वो टाटा स्टी ले company के उपर लगेगा उसके directors के उपर नहीं लगेगा हाँ वो बात अलगा responsible वो ही है indirectly जैसे डीम्ड अससी की बात अभी करी थी हमने बट दा थिंग इस अपले जो laws applicable होंगे वो company के उपर होंगे ओके और ऐसे ही आएगा local authority यह जानते हैं क्या आपकी अपने area की आपकी अपने area की कोई ना कोई municipal authority जरूर होगी जो नगर नीगम है वो जरूर होगा जैसे डेली में अगर मैं बात करूँ तो जैसे यहाँ पर NDMC है NDMC New Delhi Municipal Corporation ऐसे ही दूसरा जो पार्ट है दिली का that is MCD Municipal Corporation of Delhi ऐसे ही क्या नाम है यह Mumbai का मुझे मालूम है that is BMC Bombay BMC Bombay Municipal Corporation ठीक है Water Supply के लिए अलग अलग Local Authorities जो Government फॉर्म्ट करती है ये भी Person के अंदर आती है इनको भी नहीं छोटा जाएगा इनकी जो income होगी उसको भी Tax Pay करना होगा Definitely Pay करना होगा Right And then Finally जखरम देखें कितने point होगा हाँ 5 होगे भई दो और है दो और है Right दो और है कौन कौन है एक है B.O.I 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 बोले तो B.O.I Body of Individuals Body of Individuals Individuals कहा थे ये थे तो एक अकेला Is Individual लेकिन जब दो Individuals Combined Combined होकर अपनी इंकम रिप्रेजेंट करते हैं अपनी इंकम रिप्रेजेंट करते हैं Like a Joint Venture Like a Joint Venture वो Body of Individuals कहा जाता है तब उनकी Combined Income पे टेक्स लगता है And yes ठीक उसी तरीके से अगर मान लो ये तो B.O.I Individual Only Individual लेकिन मान लो कोई Individual अपना काम किसी H.O.F. के साथ मिलके करता है या कोई Partnership किसी Company के साथ मिलकर काम करता है या कोई H.O.F. Local Authority के साथ मिलके करती है है ना तो उसे बोला जाता है A.O.P. यानि कि Association of Person क्या बोला जाता है Association of Person ये पांच लोग है ना पांच में से आपस में कोई दो या दो से जादा मिल गए तो उसको क्या बोलेंगे A.O.P. लेकिन खाली Individual ही आपस में मिले तो उसको बोला जाता है BOI Body of Individual Okay So these are the contents जो हमारे Person की definition में cover होते हैं याद रखेंगे Person Section 2 Sub Section 31 P है थोड़ा बाद में आएगा न ये साफ साफ कहता है Government कहती है इस Section के जरिए इस Not इस Section के जरिए Government कहती है कि Tax लगेगा Person के उपर Person कौन खाली वही प्राणी जो दो पैरो उपर चलता है नहीं हम सब को cover करेंगे इसके अंदर इसमें हमने बढ़ते हैं मतलब हमने ओवर्वी लिया Hindu Undivided Family ठीक है इसके बारे में नोट हमारा इसमें जिसे बुलावा कॉपरेंसर कॉपरेंसर मतलब वही करता जो पता नहीं कुछ करता है नहीं करता ये अलग-अलग स्कूल्स हैं हिंदू लॉज है आपका दयाबाग और मितक्षारा बढ़ जस्ट रीड नोट एस पर दसलेबस रिक्वाइट कॉटेट से कंपनी के बारे में से कंपनी की डेफिनिशन ये देखो ये देखो कंपनी सेक्शन टू सब्सेक्शन सी आगया न ठीक है और आपका association of person और body of individual and yes माफ कीजिएगा एक और है एक और है एक और कौन है AJP AJP BJP नहीं that's AJP AJP मतलब artificial judicial person artificial judicial person अगर कोई विक्ती परसन इनमें कवर नहीं हो रहा इन सबमें कवर नहीं हो रहा वो इसमें कवर होगा and artificial judicial person से क्या मतलब है आपका जो एक थपे के दम से स्थापित है और काम करता है for example schools colleges जैसे मैं स्कूल की बात करता हूं आप जब स्कूल की फीस पर करते हो पसकूल के करी खिजब इंस्सनीट इसा पर लिखा तो जो पाइ़ प्रत ंंहींच लाना मिस्टर शाम सिंग वहाँ पर मिले उनको मैंने फीज दे दी ऐसा तो नहीं लिखा होता ना उस पर इंस्टिट का नाम लिखा होता है इंस्टिट का नाम लिखा होता है कि फीज इंस्टिट को दी गई है तो वो इंस्टिट काम कैसे करता है अपनी सील से अपने ठपे से काम करता है ठीक है ऐसी मंदिर में जो एक चड़ावा जाता है उनकी भी इंकम कैलकुलेट होती है ट्रस्ट के थुरू बैंक्स होते हैं हमारे ठीक है बैंक्स की जो इंकम है वो कैलकुलेट होती है तो ये सब कौन है इनकी छोड़ना किसी को नहीं है सबसे गौर्मेंट को पैसा चाहिए सबसे भाया हमें चाहिए पैसा जो भी कुछ कमाया हमें टेक्स देना पड़ेगा तो ये पॉइंट्स हमारे जो असेसी की डेफिनिशन में हमारे कवर हुए ठीक है यहाँ पर ये वाला पॉइंट था हमारा एवरी अदर आर्टिफिशल जुडिशल परसन जो ओपर की कर्टेगरी में नहीं आ रहा है एक्जामपल यहाँ पर वही आगया आपका येस मंदिर वगरा एक्जामपल जो यहाँ पर लिखा हुआ है got it so I hope you got these definitions उसके बाद उसके बाद जरा दो त्रीन definition और हमने यहाँ पर लिखी हुई है आओ जरा इसको discuss करें बड़ा ही simple सा point अरे अभी मैंने आपको जरा बताओ 231 में किसकी definition थी 231 में सर थोड़ा late है इसमें तो हमने P पड़ा है सबसे late person है person यह definition है सर यह definition है 232 अरे यह तो अगले में ही लिखी हुई है यह 232 यह तो अगले में ही लिखी हुई है दोस्तो यह भी person की definition है लेकिन वो person कौन है वो person है आपका substantial interest वाला थोड़ा मतलब मतलब बड़ा आदमी सा लग रहा है न substantial interest वाला ठीक अब यह होता क्या substantial interest याद रखेगा any person who is beneficial owner of shares not being shares entitled to fixed rate of dividend in short equity shares in short equity shares okay whether participating in profit or not holding holding लिखेंगे मेरे साथ यहाँ पे 20% or more holding 20% or more सीधी सी बात है अगर किसी person person word कोई भी हो सकता है इंडिवीजुल भी और आपका कोई company भी company company में अपना share जब बनाती है या हूफ भी partnership हम भी जब वो किसी company में अपनी हिस्सेदारी shares में equity shares में ठीक है जब यह बोल रहा है न not being shares entitled to fixed rate of dividend fixed rate वाले कौन से होते हैं ठीक हम उनके अलावा बात कर रहे हैं इक विटी वो बीस परसेंट या उससे जादा hold कर लेते हैं तो उनको कहा जाता है कि उनका उस company में substantial interest है अच्छी खासी पकड़ है बात करें मुकेश अमबानी Reliance के वो तकरीवन मेरे खाल से RIL में कितना है उनका है चालिस परसेंट या सपास उनकी जो total holding है शायद है तो वो कौन है substantial interest है उनका परसेंट 31 में था अच्छे वाला परसेंट 32 में आगिया alphabetical order ओके नौ सिमिलरली ऐसे ही एक और डेफिनिशन आपकी average rate of tax ठीक है तो ए स्टार्टिंग में ही है यह दिख रहा है 10 में एक maximum marginal rate of tax 29C में है मैं इसको बता दूं आपको यह MMT जो है अभी आपको यह MMR यह maximum marginal rate इस को लेकर चर्चा करेंगे but what is average rate of tax यह बड़ा ही simple है बड़ा ही simple है इसका बिलकुल simple सा straightforward case हम देखते हैं मालीजे आपकी इंकम ठीक है आपकी जो इंकम है आपकी इंकम कितनी साल की बोलो बोलो सर हमारी कहां इंकम कुछ pocket money मिलता है अच्छा pocket money बताओ चलो नहीं pocket money बताओ प हमारी कुछ job है और लगी जाएगी यार बाद में क्या दिक्कत है ना तो अपना हमने income थी हमारी दो लाख रुपे महीना सर दो लाख रुपे महीना से कम हम काम नहीं करेंगे अच्छी बात है तो 24 लाख आपकी total income नीचे और मालो पूरे साल भर का आपने tax calculate करा तो tax आपका मैं assume कर रहा हूं ठीक है मालो आपका tax आपका 3 लाख रुपे ठीक है तो इसको बस percentage में निकालना है तो 3 लाख divided by 24 लाख तो 1 by 8 into 100 ये 12.5 परसेंट आगया ठीक है तो ये मेरा ARR है average rate of tax है ठीक है average rate of tax है that's it ये निकालने का चोटा सा formula इस से ये पता चलता है कि मैंने कितना कमाया और उसमें से कितना tax दे दिया किस percentage में मैंने tax payout करा got it so these are some basic definitions जो हमने cover करी जो at least हमें मालूम होनी चाहिए content पर जाने से पहले दो definition अभी हम और discuss करेंगे एक है हमारी previous year की definition एक है assessment year की वो थोड़ी देर बाद अभी उसका number आएगा उसका number आएगा उसका time आएगा ओके अब इसको देख लेते हैं पहले हमने definition करी किसकी starting में आपकी इंडिया की करी थी उसके बाद हमने person की definition की बात करी असेसी की करी तो assessी अपना starting में था A7 ठीक है subsection याद रखने का तरीका income इंडिया की बात करी तो हमने ये 25 में आ गया हमारा 25 हमने main रखा person थोड़ा P बाद में हो गया था तो person 31 में और एक और उसका भाई आपका 32 में चला गया था ये अपना ARR हमने देखा है 10 ठीक है ये ही है SSC आपका जो था क्या नाम है 7 में था ये आपका 10 में है and 29C ये भी हमने discuss हाला की नहीं कर आगे करेंगे got it clear चलिए आगे बढ़ते है आगे बढ़ते है अब आगे हमारा आ गया है income and its constituents के income जो है वो इसको उपर ले जाते है ठीक है यहाँ पर ले आते है यहाँ खाली जगे कुछ छोड़ी हुई है मैंने इसमें आपको कुछ लिखाना है काम की चीज लिखानी है मैं लिखाता हूं ठीक है इस heading की बात कर रहे हैं कि income क्या होती है income and its constituents section और फिर वही इंकम इंट्रेस्टिंग अगर चीजें पता चल जाएं तो देखो कितनी आसान हो जाती है यह इंडिया है इंडिया भी पड़ा था हमने 25 में था है 25 में यह income है income c o m e तो देखो i n c i nd यह 25 था यह 24 में होगा इतनी सी बात है के नहीं आसान सी तो वही definition अब यहाँ पर बता रहे हैं तो यह वाली heading हमारी मैं next page पर जा रहा हूं आपका यहां से start करेंगे पढ़ना क्या है जाना एक बार इसके वारे में hint देता हम आपको income किन किन चीजों से मिलकर बनी है इंकम के अंदर क्या क्या आएगा क्या क्या उसका बाग है क्या क्या उसका पार्ठ है ये हम पढ़ेंगे लिस्ट ये पूरी लंबी दिखरी आपको बुक्स में लेकिन उस से पहले ये खाली जगह मैंने छोड़ी यहां पर मैं आपको कुछ जरूरी चीज बहुत महत्वपूर्ण चीज जो है मैं पहले वो लिखाना चाहता हूँ और वो क्या है? वो क्या है हमारा? वो है हमारा Heads of Income Heads of Income Income के सर Income के सर, सर मतलब मैं नहीं, सर मतलब सर इन शॉर्ट केटेगरीज अगर हम किसी पर्टिकुलर इनकम की बात करते हैं तो उसकी income generation किसी पर्टिकुलर पर्सन की income generation कई तरीके से की जा सकती है भाती भाती नाना प्रकार तरीके से वो की जा सकती है ठीक है? बई कोई जॉब कर रहा होगा वैसे कमा रहा है कोई अपना बिजनस कर रहा है अपने हिसाब से किसी ने पहले कुछ एसेट खरीदी थी सस्ते में आज महेंगे में बेची तो उससे वो कमा सकता है अलग अलग जरीए हैं अलग अलग तरीके हैं लोगों के पैसे कमाने के तो उन अलग अलग तरीकों को income tax act में income tax act 1961 में पांच categories में डिवाइड करा गया है कितने categories बच्चों कितने categories दोस्तों पांच ठीक है पांच और उन पांचों को क्या बुला गया है heads of income ओके heads of income वो कौन-कौन से हैं सबसे पहला सबसे पहला आप लिखेंगे साथ-साथ यहां पर ठीक है जरूरी है सबसे पहला है कि अगर कोई व्यक्ति कोई person आपका job कर रहा है कहीं पर किसी के पास as an employee और उससे remuneration उससे पैसा कमा रहा है so that is what that is what income income from salary उससे क्या बोला जाता है salary इसका amount हम यहां लिख देते हैं ऐसे dash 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 करके clear okay ठीक उसी तरीके से ठीक उसी तरीके से हो सकता है कोई आदमी उसने अपनी property को rent पे दे रखा हो तो उससे वो कमा रहा है rental income that is what income income from house property income from house property clear यह इससे कमा रहा है ऐसे ही हो सकता है कोई व्यक्ति अपना business कर रहा हो तो income from short में लिख रहा हूं है पी जी बी पी यह बोला करेंगे पी जी बी पी profit and gain from business and profession profit and gain from business and profession ठीक है तो business कर रहा है उससे कमा रहा है ठीक उसी तरीके से income कैसे create हो सकती है income create हो सकती है जब आपने पहले कोई asset कोई asset and the better word is capital asset क्या capital asset आएगा chapter आएगा आएगा इसका भी time आएगा वो आपने पहले खरीदी हलके में हलका बोले तो सस्ते में अभी उसको बेचा मुनाफ़ा कमाया बढ़िगा एक दम धिंचाक उसको बोला जाता है income from income from capital gain capital gain and finally the fifth one आपने पैसा कमाया इस जरिये से जो इन चार केटेगरी में नहीं आता उसे बोला जाएगा income from other other sources क्या बोला जाएगा income from other sources जैसे कोई interest की income कमाता है जो horse races other activities से कमाता है इसको बोला जाएगा other sources got it इन पाँचों को दोस्तों जब हम order करते हैं एक person के लिए जरूरी नहीं है कि सबकी सारी income हो हो सकता है कोई salary से ही कमा रहा हो house property उसका zero हो capital gain हो पर bgbp ना हो तो हो सकता है ठीक है लेकिन इन पाँचों को calculate करना पड़ता हर एक के लिए जब आप इसको जोड देते हैं न तो तब आता है आपका total income और इस total income पर जो tax है वो लगता है टेक्स लगता है star बना दू मैं हाँ पर star बना दू मतलब TNC terms and condition apply अभी यह कह देना कि टेक्स लगेगा इतना काफी है हाला कि कुछ और terms का हमें ध्यान रखना पड़ता है but we are not going to complicate that now ओके जी clear इस तरह से process होता है तो एक तरह से न यही slabis है आपका that is your slabis जो आपको majorly पढ़ना और other sources and yes obviously क्यों ना इसको और बढ़िया तरीके से लिख लिया जाए जो salary के provisions है 299 section है भाई salary के जो section है हमारा जो हम पढ़ेंगे वो 15 से 17 section 15 to section 17 of income tax act हाला कि कुछ point other sections के इसके बीच में आएंगे but formally अगर हम देखें तो 15 से 17 clear ऐसे हाउस प्रोपर्टी का सिलसिला शुरू होगा section 22 से लेकर 27 तक PGVP बहुत बड़ा चप्टर है आपका आपको पढ़ना है section 28 से लेकर आपका section 44 तक clear ऐसे ही पढ़ेंगे आप capital gain आपका capital gain स्टार्ट होगा obviously उसके बाद 45 से ये जाएगा 55 तक and other sources थोड़ा छोटा है नोटस टाइप है ये शुरू होगा आपका 56 से और जाएगा 59 तक so these are the major sections जो आपको cover करने है salary का सबसे starting में 15 से 17 house property 22 से 27 तक जाएगा इसके अंदर क्या है sections में वो discussion होगी obviously PGVP 28 से 44 है ये काफी बड़ा content है obviously इसके sections जादा है capital gain भी अच्छा खासा है 45 से 55 but other sources is quite law 56 से लेखर अपका 59 तक clear तो ये आपके heads हैं दोस्तो जो हमें income के पढ़ने के income कहां कहां से generate होती है clear आगे बढ़ते हैं अब आगे ले जाते हैं इसको यहाँ पर यहाँ पर meaning ज़रा definition वगरा देखो तो वही idea आपको यहाँ से मिल जाएगा just go through it पूरा पढ़ने की जरुवरत नहीं है रियाद करने की जरुवरत नहीं है आपको याद नहीं करना है ठीक बस पढ़ना है तो कोई भी जो monetary term उसने arise करी है वो income के अंदर cover होगी money की shape में ठीक है However, all receipts do not form the basis of taxation under the act जो भी कुछ सारा पैसा मिलता है ना उस सारा का सारा taxable नहीं होता जैसे कुछ gifts वो taxable नहीं होते agriculture income वो gift वो taxable नहीं होती आपको pocket money मिली वो taxable नहीं होती तो बहुत सारे चीज़ें वो धीरे धीरे सीखो के हाँ income include income क्या बोल दिया include क्या क्या आएगा तो अभी बोला ना PGVP profit and gain from business and profession कौन सा section था अरे सर 28 से शुरू था 44 तक पढ़ देंगे चुटकियों से okay dividend share खरीदे हुए उसका कुछ मिला आपको dividend तो yes obviously यह आपका क्या नाम है अरे क्या केते हैं उसको other sources में आ जाता है ऐसे voluntary contribution received by कहीं से हमें कुछ funds वगेरा मिले वगेरा वगेरा यह salary के अंदर आएगा जो allowances वगेरा है यह भी salary के अंदर आएगा perks वगेरा इसा पॉइंट हैं को जस्त रीड करिए capital gain देखो यह बोल दिया taxable under section 45 sir 45 से पढ़ना है हमें भी deemed profit to the tax 41 sir यह प्रोफ 41 यह तो PGP के अंदर आ रहा है PGP के अंदर आ रहा है 59 अरे sir यह तो आपने other sources में बताया यह चीज़े click होनी चाहिए हमें section का देखो क्या फायदा है कि हमें exam में अपनी explanation देने में benefit मिलता है नहीं लिखोगे तो भी चलेगा बट लिखोगे तो अच्छा चलेगा right गलत section लिखने की ज़रत नहीं है लेकिन अगर लिखते हो तो उससे हमारे answer की जो enrichment है वो बहुत अच्छी होती है okay so यह सारे अलग-अलग points है आप इनको just read out करेंगे क्योंकि यह सारे के सारे points lottery वगरा card game वगरा अपना कुछ keyman चाबी वाला आदमी यह तमाम चीज़ें यह सब हम अपने हर head के अंदर जो chapter में पढ़ने हैं उसको discuss करने वाले हैं in detail ओके चली आगे ले जाएं इसको आगे यह सारे points आप इनको read करेंगे yes उसके बाद आईए कुछ theoretical content अगर हम बात करें कुछ theory वाला point जो है वो भी discuss कर लेते हैं okay now दो heading हम discuss कर रहे हैं आप एक gk type हमारा एक है हमारा capital receipts और एक ह अंदर अगर हम ध्यान दे capital receipts और revenue receipt में मैं पहले मुद्दे पर आजाओ मैं पहले main चीज़ पर आजाओ main चीज़ क्या कहा रहे है यह tax treatment पर आओ दोनों की tax treatment पर आओ capital receipt not taxable है और revenue receipt यह हमारी taxable है तो यह difference रखना बाकी 12th class में economics में मैं ने तो पढ़ाया भई ठीक है 12th class मे economics में आपने भी पढ़ा ही होगा revenue receipts क्या होती है revenue receipts क्या होती है they are somehow like regular income they are like regular income जो हमें receive होती है okay regular basis पर and capital receipts कभी-कभी जो हमें receive होती है okay उनको क्या बोला जाता capital receipts बोला जाता है तो उसी के बिहाफ पर इनका जो difference है वो हम यहाँ पर देखेंगे तो capital receipts said what capital receipts refers to fixed capital यह आपका circulating capital है regular basis पर जो हमारी आती है received towards substitution of source of income amount received as compensation for surrender of any right of ownership यह मतलब सीधी सी बात यहाँ पर कोई काम कर नहीं रहे हो आप यहाँ पर यह काम जो है वो कोई कर नहीं रहे हो okay किसी चीज को surrender करने के बदले आपको जो कुछ amount मिला है that is what आपका capital receipts का जाता है okay और याद रखेगा capital receipts taxable category के अंदर नहीं आती है हाँ दूसरी तरफ अगर हम देखें any compensation received for the loss of future profit ठीक है वो आपका revenue receipt कही जाएगी और यह taxable category के अंदर आएगा इसका मैं example आपको देता हूँ छोटा सा simple सा जिसे मान लीजिए आपकी एक particular shop है एक particular shop है आपने अपना structure बनाया हुआ है office वगरा बैठने का और वहां से आपने profits को operationable करते हैं काम को चलाते हैं ठीक है आप कई सालों से कई बहुत time period से एक काम कर रहे हैं तो आपकी profit monopoly goodwill अच्छे तरीके से maintained है अब अब एक आदमी है वो करा जी मैं आपसे business खरीदना चाहता हूँ ठीक है आप दाम बोलिए आप बोले नहीं यह हमारा setup business है और सीडिसी बात है हम इसको नहीं बेचेंगा इडिट्विट वह फिल्मों वाला है फिल्म में आपने भी देखी है लेकिन उसने blank check आपको दे setup है ओके वो value तो आप भरोगी भरोगी कि जो उसको asset आपकी create हो रखी है जो खर्चा उस building का हो रखा है राइट प्लस अपना जो goodwill वाला amount है वो भी उसमें add करोगे यही होता ना यही situation होती है ऐसा ही होता है अब मालो आपके building की जो value थी वो 1 करोड रुपे है और जो goodwill था वो 5 करोड रुपे तो total 6 करोड में deal done हो गई राइट अब दोस्तों जो 1 करोड रुपे आपको building के बदले मिला है ना वो capital receipt है वो capital receipt है लेकिन जो 5 करोड रुपे आपको और मिले ना अपने काम को छोड़ने के लिए वो revenue receipts है वो revenue यह example clear हुआ तो building वाला जो चीज है ना व पाद में discuss करेंगे that is a different scenario okay but जो amount आपको future के profit को surrender करने के लिए मिला है छोड़ने के लिए मिला है like a compensation उसको revenue receipt कहा जाएगा got it clear तो यह एक just आप इसको go through करेंगे कुछ example है आप एसे ही उसका reverse जो है हम अगर देखें तो वो आता है आपका capital expenditure और revenue expenditure तो normally आप जानते हैं जब ह जाता है और जब daily basis की current assets और raw material वगरा खरीदते हैं तो उसको revenue expenditure कहा जाता है okay got it and इसमें जो main चीज़ है मैं आपको बता जाता हूं यह तो बाकी normal है चीज़े हाँ वो normal के मैं बता दूँ जो capital expenditure है वो जाता है आपका balance sheet में वो किसमें जाता है balance sheet में और इस पर depreciation लगता है लेकिन जो revenue expenditures होते हैं वो सीधा हमारे profit and loss account में जाते हैं और खर्चों में show हो जाते हैं तो यह दोनों में फर्क निकल कर आता है इसको भी read करेगा as such इतना depth वाला point हमारा नहीं है उसके बाद है application of income and diversion of income यह थोड़ा सा जादा हो जाएगा अभी तो we are going to hold this okay we are going to hold this यहां लिख देना hold this और इसको में बाद में कराऊंगा क्योंकि जादा complicated theory content हो जाएगा भी इसकी एक अलग से हम video बनाएंगे और उसमें इस topic को cover करेंगे तो please इसको जादा hold करके रखिये का भी well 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 now let's come to this concept it is concept of financial year previous year and assessment year सबसे जादा आज की x class में सबसे जादा जरूरी जो तीन चीज़े हैं हमारी ने चार चीज़े हैं हमारी एक तो था वो assessi वाली definition और दूसरा person यह दो main चीज़े थी assessi कौन होते हैं और आपका जो person है वो कौन होता है दूसरा तीसरा हमने स्वारी तीसरा हमने पढ़ा heads जो हमारा assessment year ओके इसको अगर हम example के थुरुआई इसको थोड़ा side कर देते हैं यहाँ पर रख लेते हैं यहाँ पर मैं जरा आपको content जो है इसका वो बताता हूं ध्यान दो इसको भी भूल जाओ इसको हम अभी भूल रहे हैं अभी हम अपना concentration यहाँ पर रखेंगे पूरा का पूरा देखो अगर मैं financial year F Y की बात करूँ तो यह आपका 1st April से शुरू होता है और 31st March तक जाता है यह एक simple सा concept financial year का ओके यह definition चाहे तो आप यहाँ पर लिख सकते हो financial year का जो आगया बट the thing is कि financial year याद रखेगा financial year का हमें ज्यादा लोड नहीं लेना यह इतना ज्यादा हमें परिशान नहीं करेगा इसको बस बस हाँ लिखा हुआ है कि साल की बात कर रहा है इतनी इसकी importance है लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण और main part हमारे income tax act में होने जा रह आए झाय अब इसका समझते हुआ हिएं यह क्या होते है बैए यह हो आप यह कौन हो आप ठीक है जी अब आपकी जॉब लगी आपकी 9 जॉब लगी कब लगी मैं थोड़ा past year का चलो इसी पर्टनी past का लेंगे पिछल एयर का record लेंगे ठीक है थोड़ा पीछे जाएंगे आ एपरिल 2019 में और पर मन्त आपको सेलरी मिलना स्टार्ट होई तो बताओ कितनी सेलरी चीए सर देदो सर कुछ भी देदो हैं लाख रुपए तो देदो कम सेंगे लाख रुपए तो इतनी चाहिए चलो दिया एक्जामपल ही तो ले रहे मुझे भी लिखने में क्या जा रहा है और सिलसला चलता जा रहा है तो मार चा गया वो के तो पूरा मतलब एक जो फाइनेंशल एयर है वो खतम हो रहा है आपका यहां पर ठीक है 2020 में यह जो एए यह कौन सा है जी यह 1920 ऐसे तो आता है यह में लिखना है कौन सा एयर है 1920 है और 1920 में इसी एयर में आपकी जो जौब है वो लगी है आपने अपरेल में पैसा कमाना स्टार्ट करा और मार्च तक कमाते जा रहे हो कमाते जा रहे हो कमाते जा रहे हो आपका मार्च आ गया मार्च को 31 31 मार्च आया last day आई आप शाम को ठके हारे घर पहुंचे शाम को 6 बज गए अब आपको ध्यान आया है गया एक साल गया पूरा ठीक है और एक साल में हम मैंने इतने रुपे लाख रुपे महीना के साब से कितने बारा लाख रुपे हो गए और बारा लाख रुपे मेरे हो गए अरे इस पे तो यार टेक्स जमा कराना है आपको ध्यान आया तो क्या करें शाम को 6 बजे निकलें मेट्रो पकड़के बस पकड़के परेशान मत हो यह परेशान मत हो है हमने आपको हमने आपको एक पूरा साल दिया हमने आपको पूरा साल दिया April से March दिया कमाओ जितना कमा सकते हो खूब दिन बर 24 घंटे काम को रोमाई ताफ से कमाओ कोई दिक्कत नहीं हमें clear okay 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 तो जिस year में, जिस year में, यानि के आपने 19-20 में, हमारे example के हिसाब से 19-20 में, जिस year में आपने इंकम अपनी जनरेट करी है, उसको बोला जाता है PY, उसको हम क्या बोलते हैं, PY बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, PY प्रिवियस year बोलते हैं, जिस year में इंकम जनरेट होती अब 31 मार्च last rate थी government ने गाट कमाया रहे रहें दो घर बेठ रहा है कोई दिक्ट नहीं बात सुनो बात सुनो द्यान से बिलकुल द्यान से वाली बात क्या है द्यान से वाली बात यह है कि अब कल से अगला year शुरू हो जाएगा 21 शुरू हो जाएगा 31 मार्च खतम होगी अगले डेट से 21 शुरू हो जाएगा आप 19-20 में जो आपने income generate करी है इनकम कमाई है उसके उपर आप tax pay कर देना आप tax pay कर देना 20-21 में अगले साल अगले साल एपरेल से लेकर मार्च तक का टाइम है आपके पास आप tax जमा कर देना और इसी लिए 20-21 को बोला जाएगा assessment year क्या बोला जाएगा assessment year assessment year assessment assessment word का मतलब होता है अरे जरा परचिया तो निकालो जरा हिसाब किताब तो करो जरा total तो कितना कमाया कितना tax देना है तो जो लेखा जोखा देखा जाता है हिसाब किताब लगाया जाता है income का कितनी है कहां से आई कहां को जाएगी कितना tax देकर हमें परेशान करेगी तो सीधी सी बात है पॉइंट यहाँ पर क्या निकल कर आया जिस year में tax लगता है उसको assessment year कहते है समझाई बात clear है the point is the point is जिस year में आपने income कमाई इस year में आपने income कमाई 19-20 वो previous year ओके और उसके उपर tax calculate करके जिस year में जमा होगा यानि कि उससे next year that is assessment year वो क्या होता है assessment year होता है so remember जिस income का आप हिसाब किताब लगा रहे हो वो previous year होगा और उससे अगला साल आपका सदैव हमेशा हमेशा होता है assessment year clear यह चीज़ clear हुई हाँ यहाँ पर जैसे मैं नहीं मुला पूरा साल होता है एपरेल से लेकर मार्च तक आप टेक्स जमा करा सकते हो हाँ जी पूरा साल होता है कभी भी जमा करा दो बट गौर्मेंट की कुछ deadline से जैसे जुलाई के महिने तक individual हुएफ को करा देनी होती है ठीक है September तक आपको firm and company को करा देनी होती है इन डेट्स के बाद भी करा सकते हो बट फिर charges मतलब आपको penalty वगरा पे करने पड़ेगी got it तो इस चीज का भी हम ध्यान रखेंगे यह point हमारा consider होगा okay बट अब आप कहोगे कि sir यह हम है आप मतलब है ना 19-20 में मेरी नौकरी लगी उके 19-20 में नौकरी लगी मार्स तक मैंने कमाया तो क्या अगले साल चुट्टी ले लूँ 20-20 में चुट्टी ले लूँ टेक्स जमा कराना है मैं नहीं आओगा नौकरी है ऐसा थोड़ी नहाँगा कमाओगे कमाओगे तो आप 20-21 में भी 20-21 में कमाओगे और फिर उसका टेक्स 21-22 में जमा कराओगे तो 20-21 अपने आप में एक previous year भी बन जाएगा और उसका assessment year उसके अगले साल होगा उसका अगले साल होगा तो मतलब हर year हर year अपने आप में मैं एक year हूँ ठीक है मैं एक year हूँ मैं अपने आप में assessment year भी हूँ किसका पिछले साल के हिसाब किताब का पिछले साल जो कमाया है वो इस साल text में जमा होगा और मैं खुद एक previous year भी हूँ, इस साल भी कमाई होगी, और इसका tax अगले साल जमा होगा, clear, तो ये difference हमें मालूम होना चाहिए, in short, the thing is, the thing is, दोनों भारा-बारा महीने के हैं, दोनों भारा-बारा महीने के हैं, बट जिस year में income generate होगी, जिस year के लिए हम income calculate करेंगे, that is previous year, और tax जिसमें जमा होता है, उसको बोला जाता है आपका assessment year, clear, अब इसमें एक चीज और, last चीज और, अगर मालो आपकी नौकरी, एपरेल में ना लगके, मालो जुलाई में लगती, जुलाई में लगती, तो सर क्या फिर previous year जुलाई से जुन तक होता, 12 महीने लेते, नहीं, खतम वो मार्च में हो जाएगा, इस बार 12 महीने का ना होकर, जुलाई से 9 महीने का रहा, ठीक है, मा बिलकुल माना जाएगा, अगले साल से फिर पूरा इसाब जारी होगा, ओके, सो ये कंडिशन है, ये सिचुएशन है, previous year और assessment year की, आईए जड़ाद देखे, यहाँ पर अपना content, previous year आपका section 3 में इसकी कोई specific definition नहीं बताई गई है, हाँ, A, starting में ही आगे है, A, assessment, असेसी थ year in which income is earned, called previous year, उसे previous year कहते है, previous year मतलब assessment year से preceding, पहले वाला साल, और assessment year क्या है, जिसमें income को assess करा गया है, जिसमें tax लगा है, और ये obviously previous year के बाद ही होगा, जैसे अगर हम बात करें, assessment year, ये 12 महीने का period नॉर्मल आ गया, और इसका जो 19-20 है, जो example हमने लिया, इसले पिछले का क्यों कि अभी तो ये चली रहा है, तो उसका अगला साल, previous year 19-20 है, तो assessment year 20-21 होगा, क्लेर जी, ये इसको आपरेट कर ले, example है, कोई दिकत वाले है, क्या है, टाइटैनिक क्या गया, अचा हा, ओके, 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 ये चीज़ हमारी basic definition होगी, आओ ज़रा आगे बढ़े, आओ ज़रा आगे बढ़े, एक heading है, एक heading है हमारी, अब ठीक है, ये बीच में आगया इसको, वो हटानी सकते है, कोई नहीं क्या होगया, पढ़ लो थोड़ा से ये भी, ये एक heading है हमारी, cases where income from previous year is assessed in the same year, assessed in the same year, क्या है, क्या, क्या कहना चाहरे हो आप, क्या कहना चाहरे हो आप, ओ सॉरी, माफी चाहते हैं, एक और जाए, अभी आपने बताया, अभी आपने बताया, ये यहाँ पर कहानी बताई हमें, थोड़ी बड़ी हो गई, कि जिस year में कमाते हैं, उससे अगला होता है हमारा assessment year, बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो मैं heading पढ़ रहा हूँ, या पढ़ रही हूँ, मतलब आप, वो कह रहा है कि assessment year, where income of previous year is assessed, मतलब हिसाब किताब, उसी year, same year, मतलब सर, आप कहना चाहते हो, कि एक ऐसी situation, जब previous year, ओहो, जब previous year, और assessment year, same है, एक ऐसी situation, मतलब, अगर मैंने, 19-20 में कमाया है, तो tax, मुझे 20-21 किस में देना चाहिए था, आपने बताया अभी, लेकिन आप कह रहे हो, अगर 19-20 में कमाया है, तो मुझे tax भी, 19-20 में दे दो, हैं, ऐसा, क्या मैं ऐसा कह रहा हूँ, मैंने ऐसा बोला, क्या बोला, हैं, मैंने बोला, बोला, नहीं बोला, येस, यही बोला, heading यही कह रही है, normally, normally, what I said, normally, तो जिस year में कमाया हो, previous year और अगला साल assessment year होगा, normally, but, in some cases, in some of the cases, not so many, just a titanic case, what is titanic, थोड़ी दे ने पता चलेगा, movie देखिए है ना, बस वो ही है, clear, कि कुछ cases में, कुछ cases में, आपका जो assessment year और previous year है, वो same होता है, मतलब, जिस साल, आपने income कमाई है, उसी साल, आपको tax देना होगा, अगले साल का इंतजार नहीं होगा, ये कौन-कौन से case है, आओ ज़रा नजर डाले, अभी titanic पर नहीं जाते, बाद में देखेंगे titanic, आओ ज़रा वो cases पढ़े, वो कौन-कौन से cases है, जिस year कमाया है, उसी साल हमें tax दे, shipping business of non-resident, shipping business of non-resident, non-resident बोले तो भारती है, भारती है, नहीं भारती है थोड़ी नहीं, सर गैर भारती है, non-resident, इंडिया के नहीं है, पानी के जहाज से, जहाज के थुरू यहां तक आए, अपना व्यपार करने आए, बिजनस करने आए, समान बेचा चले गए, ठीक है, अब यहर वो समान आए, बेच कर जा रही है, वो कह रहे हैं, ठाटा भाए भाए हम अगले साल आएंगे, आपका टेक्स जमा करने, क्योंकि यह तो प्रीवेस येर है, असेस्मेंट येर तो अगला होगा, गॉर्मेंट हमारी कहते हैं, पागल हैं क्या, क्या लिखा चेरे पिमारे, भाए तुम इस साल आए, पैसा कमा के जा रहे हैं, तुम्हारा क्या भरोसा तुम कल को आओ या ना आओ, ठीक है, क्या भरोसा तुम कहीं से भी आओ, कोई से भी देश से आए हो, क्या भरोसा, ऐसा है, आज आयो, समान बेचा है आज के आज हिसाब क्लियर करके जाओ हम अगले साल तुम्हारा इंतिजार नहीं करने वाले, तो ऐसे cases में ठीक है, section 172 इसका आजादी देता है कि आया, समान बेचा income generate करी, अभी tax दे और निकल, यहाँ से जरुत नहीं ठीक है, हाँ, इनका straight forward rate होता है यह income 7,5% इसको हम tonage taxation कहते है इसको हम क्या कहते है tonage taxation, यह याद रखेगा यह journal knowledge है, यह आपके slavus में नहीं है, ठीक है, लेकिन मालूम होना चाहिए, final में पढ़ा होगा ठीक है, लेकिन अभी knowledge के तौर पर मालूम हो कि वे tax कैसे, तो 7.5% पूरा का पूरा लग जाता है, amount के उपर, ओके ऐसे ही, एक और, यह पहला case हो गया, ठीक है, दूसरा case कहता है person leaving India ठीक है, permanent basis पर permanent basis पर present, हाँ, हाँ, यह रान, यह वाला point, के इंडिया छोड़कर तो जा रहा है, लेकिन उसकी intention वापस आने की नहीं है वापस आने की नहीं, एक नाम सुना है अपने, विजय मालिया यह वो ही है, यह वो ही है ठीक है, वो बात लगय के वो निकल गया, वो AO की नजर में आने से पहले ही निकल गया AO बोले तो assessing officer ठीक है assessing officer तो जब कोई व्यक्ति कोई आदमी अपना काम छोड़ कर जाता है काम पूरा करके देश छोड़ के जा रहा है और अब वापस नहीं आएगा अब सीधी सी बात है जो हिसाब किताब कर जो पूरा इस साल कमाया तूने उसका tax हमें इसी साल दे कर जा नवंबर में shift हो रहा है तो अगले अपरेल का मई का हम नितजार नहीं करेंगे अब भी के अब भी अपने को हिसाब किताब चाहिए पूरा तो AO कहता है भाईया टैक्स हमें पूरा का पूरा दे ऐसे ही आपका थर्ड पर्सन थर्ड पर्सन थर्ड पॉइंट कहता है कि किसी भी प्रकार का AOP AOP बोलो कौन? AOP सर एसोसियेशन ओफ पर्सन था BOI बॉड़ी ओफ इंडिवीज्वल था आपका AJP आपका आपके अगर किसी पर्टिकुलर इवेंट के लिए क्रियेट होते हैं मतलब लाइक मालो दो इंडिवी मैं और आप ठीक है मैं हम दोनों ने अपना एक कोई इवेंट और्गनाइस करा कि बाहर से हम किसी स्टार को बुलाएंगे या इंडिया में किसी स्टार को बुलाएंगे हमारे हाँ फंक्शन होगा लोगो को आपने टिकेट विकेट बेची उसको पेमेंट करी स्पांसर्शिप से पैसा कमाया अब इवेंट हो गया काम खतम अब काम खतम तो सीधी सी बात है अब है sacred फंक्रमाइब टॉसर्शा इवेंट के लिए अपना गुरूप बनाया था ठार्गेट पूरा हो गया और आप लूआअब इविए वेंट के लिए परसन लाइकली टू ट्रसफर to avoid tax ये आगे ना चल के हम एक chapter पढ़ेंगे और उसको नाम देंगे हम clubbing क्या नाम देंगे clubbing इसमें मैं आपको किसी भी प्रकार के club में लेकर नहीं जाओंगा तो ऐसी उम्मीद ना रखें अगर चलना है तो आप लोगों का स्वागत है बिलकुल लेकर जाओंगा मना थोड़ी ना कराएं मैंने ऐसा नहीं है बहुत अच्छा हूँ ठीक है लेकिन डेली आना होगा आएंगे तो definitely आपको लेकर चलेंगे गुमाएंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप लोग invited है अब यहाँ पर देखो यह क्या कह रही है यह कोई चालू आदमी है यहiniestर चालू है यह इनके बहुत सारे बिजनस चलते है उसमें से एक बिजनस है इनकी हाउस प्रॉपरटी का जिसका रोंट उनको तीनलाग हाता है जिसका रेंट उनको तीन लाख रुपय आता है मिस्टर चालू को इनकी एक वाइफ है एक ही ठीक है ओविसली यह मतलब यह थोड़ा जीव सा हो गया बट एक ही ठीक है मिस्स चालू वती यह मिस्टर चालू वती ठीक है मिस्टर चालू कहते है कि यार मेरे ना बहुत बिजनस है अलरेडी बहुत टेक्स लगता यह तीन लाख रुपे की इंकम और मैं जनरेट कर रहा हूँ तो टेक्स मेरा और बढ़ जाएगा क्यों ना मैं इसे अपनी वाइफ को ट्रांसफर करवा दूँ कैसे जिस प्रॉपर्टी से यह रेंट आ रहा है उसको 30 मार्च को मैं चालूवती को ट्रांसफर कर देता हूँ है ना और 2-3 अपरेल को वापस ले लूँगा ठीक है चालूवती के नाम पे इंकम काउंट हो जाएगी और उसको टेक्स नहीं देना पड़ेगा 3 लाग तक कोई टेक्स नहीं लगता तो मिस्टर चालू चालू बन तो रहे हैं लेकिन सरकार कौन चला रहा है मिस्टर जादा चालू ठीक है ऑविसली भाई गॉवर्मेंट तो बड़े सोच समझ के पहली जानती है ने गॉवर्मेंट अल्रेड़ी तीस मार्च को चालू बननेगी यह तीन लाग रुपर जो अभी तक कमाएं ना इस पर अभी के अभी टेक्स चाहिए अभी के अभी अभी सोचे अगले साल ना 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 अभी के अभी टेक्स चाहिए अमको गॉट इट तो अगर कोई आदमी ठीक है असेसिंग ओफिसर ए ओगें कि नजर में आ जाता है कि वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहा है अपना टेक्स बचाने के लिए टेक्स बचाने के लिए टेक्स दे भाई टेक्स दे नहीं तो निकल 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 ओके नओ तो लास्ट पॉइंट इस डिसकंटिन्यूड बिजनस सेक्शन 176 ठीक है यह चीज़ क्या है वेसिकली आपका कि अगर कोई बिजनस डिसकंटिनूड हो गया फॉर एक्जामपल जैसे दोस्तो एक एक्जामपल इसका मैं हम दोनों ठीक हम दोनों हम दोनों ने काम शुरू करा कब शुरू करा बिजनस शुरू करा हमने सेप्टेंबर 19 में हमारा पार्टनर्शिप फॉर्मड हुई और यह काम चल रहा चल रहा चल रहा है साल खतम March 20 में तो यह year कौन सा है 1920 टेक्स हम कब जमा करेंगे अगला साल कि सर असेस्मेंट यह क्या है 20-21 19-20 हाँ तो 20-21 में 21-21 में जमा हो जाएगा The next year is assessment year ऐसे ही हमने काम तो अगले साल भी चालू रखा तो April 20 से काम चालू रहा बिल्कुल चालू रहा March 21 तक तो यह year कौन सा रहा 20-21 और इसका assessment year क्या होगा सर 21-22 हो जाएगा बिल्कुल सही है जिस साल कम है उस से के लिए साल टेक्स लेकिन हमारी जो partnership है तुमने partnership तोड़ दी April 21 से हमारी partnership खतम हो गई और हमारी partnership खतम हो गई November 21 में इसी साल तो यह year कौन सा है यह 21-22 है 21-22 है यह वाला year है न इसका assessment year क्या होगा 21-22 ही होगा इसका assessment year क्या होगा 21-22 ही होगा गौर्णमेंट करी काम खतम तो हो गया तुमारा जिस टारगेट के लिए आपने अपनी partnership रखी हुई थी काम चल रहा था ठीक है हम rule follow कर रहे थे बड़ जब partnership ही नहीं रही जब काम ही नहीं रहा तो इसी साल देखकर खतम करो ना वापस सिंतिजार कर रहे हो तो आपके अकाउंट्स बंद हो गए नवंबर में पूरी calculation हो गई जो वाम टाया टेक्स दो खतम करो तो इसी लिए अगर कोई discontinued business होता है तो same year में ही उसका हिसाब किताब कर लिया जाता है जेए और इसा तो ही बनाओ जाए पर, आज टीऑ ऐसाथ है यह सबगा अब क्यां ही हिरोट меньше आगी क्या सब सबताए spricht लोग करेंसी तो आइसे भी बहुत सारे लोग एन MARK behaving को बहूत सारे बौत सा सब्सक्राइब ऐसे कानी चल रही थी, चलते जा रहें-चलते जा रहें-ठीक है? अब यह आगे है, आगे है याइसबर्ग इसको इनने क्या करना था? उनको अफ़से क्रेंड़ हों करना लेकिन जा सिर नहीना घा था सी से ओधिया completely same year ठीक है उसके बाद एक person person कौन जैक जो खड़ा है उपर जहाज पर यहाँ ठीक है person कौन सा जो इंडिया जहाज छोड़ के जा रहे है सारे जहाज से पता नहीं कहा जा रहे है उसके साथ साथ यह आपके बहुत सारे लोग जिन्होंने particular event के लिए target set करा फिर avoid आगया iceberg avoid करना था तो जो avoid कर रहा है proper text बचाने के लिए property transfer कर रहा है और फिर जहाज भिड़ी गया discontinued हो गया तो यह तरह से याद करने का तरीका ठीक है और line में है section 72 हमारा ship का था 73 में नहीं है दोनो person 174, 174A में आ गए 75, 76 these are like याद करने का तरीका जो हमें मालूम होना चाहिए got it दोस्तो तो यह point हमारा cover हुआ और यह last point भी चलो आपको ही समझा दिया जाए इसके बाद I think यह समाप्त है इसके बाद नहीं है कुछ इस topic को भी आए देखें बड़ा simple सा है previous year taxation previous year for undisclosed income की हम यहाँ पर बात कर रहे है माफ कीजेगा देखो यह section काफी जादा चर्चा में आया चर्चा में आया भी specially तब जब note बंदी हमारी हुई थी note बंदी हमारी हुई थी कई बार क्या है कई बार क्या है कई लोग अपनी income को डिस्क्लोज नहीं करते ठीक है डिस्क्लोज नहीं करते बताते नहीं है लेकिन कभी ना कभी तो खुलासा होई जाता है कैसे ना कैसे गर के अब अगर undisclosed income आपकी शो हुई है ठीक है सामने आई है तो उस पर tax कैसे कैसे किन किन कर्टेगरीज में लगता बस उसके लिए छोटा सा पॉइंट है जैसे बात करें cash credit की cash credit की cash credit where any sum is found credited in the books of SSC and SSC offer no explanation about the nature source or explanation offer is not satisfactory कहने का मतला उसके खातों में कुछ income arise हुई और वो जो income है उसका वो ढंक से source नहीं बता पा रहा है सही उसकी information नहीं दे पा रहा है तो उसको हम cash credit का category में रखते हैं section 68 और इसको उसी year में tax लगा दिया जाता इसके लिए फिर अगले साल का इस्तिमाल नहीं होता अगले साल तक हम इसका wait नहीं करते ऐसे ही same आपका unexplained investments कुछ चीजों का खुला सा बाद में हुआ तो याद रखेंगे value of investment value of investment a tax in the income of assessi of such financial year in which they are made जिस साल investment करी गई थी उसी साल उस पर tax लगेगा ठीक ऐसे ही आपका unexplained money you just have to read these points ठीक है यह इसलिए आपको पता चल जाएगा कि अगर undisclosed event आपके arise होते है unexplained money है तो जिस year में पता चला है उस year में उसके उपर tax लग जाएगा amount of investment not fully disclosed in the book इसमें ना मैं आपको एक्जामपल आता हूँ सीदा गा सीदा यह वाले point लेके आ रहा हूँ यह बड़ा famous point था इसको आप read करेंगे इतना उसमें कुछ नहीं है यह वाले चीज़ यह चीज़ इसमें main है यह बड़ा interesting यह अभी recently ही add हुआ है यह आपका जो tax rate है आपको याद होगा note बंदी से पहले जो note बंदी हुई थी उससे पहले जो हमारे प्रधान मंतरी है उन्होंने बूला भी था कि अगर किसी के पास illegal money है black money है तो उसको disclose कर लिया जाए और उसे अपने पास ही रखो हमें उसके उपर tax दे देना tax के rate काफी heavy थे 60% का tax था 25% आपका surcharge था ठीक है तो लगभग मोटा मोटा 78% tax लग जाता था तो इसी लिए शायद कई लोगों ने disclose नहीं करे जिन नहीं करें तो पच्चता है बाद में और 78% definitely a massive rate यह सरचाज वगरा क्या होता है हम आगे पढ़ेंगे but the thing is जो यह वाला particular section है यह normally इसी लिए बनाया गया है जो illegal money counted हो रखा है जो illegal money counted हो रखा है उसको रोकने के लिए कि अगर कोई obviously बात है जिस year आपकी income existence में आई वाकिई हुई उसी में उसी साल उसके उपर tax देतो तो 10% 20% जो भी rate होता उसके हिसाब से tax देना पड़ेगा लेकिन अगर आपने जोड़के रखा हिसाब कि यार नई छुपा लेते हैं वगरा वगरा सीधा massive rate सीधा massive rate तो यह जो particular section है यह हमारा obviously ऐसी illegal income कह लीजिए या आपका undisclosed income कह लीजिए उनके लिए ही बनाया हुआ है बट obviously इसको हम इतना depth में नहीं पड़ने वाले ठीक यह बस पर knowledge के लिए मैंने आपको इस point यहाँ पर रखा हमने आज की इस section में हमने जो अपना point है काफी सारे वो cover करें और हमने starting में जो text का content था उसको लेकर discussion करी so I hope this content is clear to you आप please इसको read करियेगा कहीं पर किसी point में कोई query कोई doubt आ रहा है कुछ extra भी पूछना चाहते हैं तो no issues in that next last में we will start with the computation okay उसके बारे में थोड़ा सा पहले में आपको यह बता दूँ दोस्तों जो computation है ना वो हलाकी बिल्कुल बाद में होती है बिल्कुल सही तरीका जब slaybers हम पढ़ लेंगे पूरा okay capital gain मैंने आपको बता दिया head होता लेकिन उसमें tax कैसे लगेगा calculate कैसे होती है उसके income house property बता दो दिया rental income लेकिन उसमें क्या क्या provision है वो भी नहीं पता तो अभी computation हम सीखेंगे but for the basic level वो advanced level नहीं सीखेंगे and yes जब slaybers खतम हो जाएगा हमारा तब assessment of income tax assessment of income को लेकर दुबारा से एक chapter होगा आपके slaybers में उसमें वो topic cover करा जाएगा but पहले basic सीखना इसलिए जरूरी है कोई चलते लते पूछ लेकर बता जारा tax कैसे calculate होता है तो वो मालूम हमें होना चाहिए so please revise this class for any query doubt आप पूछेंगे next class में आप से मिलते हैं computation of tax को लेकर please take care thank you कर नब कर दो देंगे कर तो वो